तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं GTL Infra के बारे में लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से request है सर कि अगर आप लोग अभी तक हमारे website पर नहीं गये हो तो जल्दी से visit करो क्योंकि मैं सबसे पहले वहीं पर update करता हूँ हर एक share के बारे में तो आप बात कर लेते हैं sir GTL के बारे में कि यहाँ पर गिरावट हमें देखने को क्यों मिला GTL में लेकिन share में गिरावट क्यों है यह जाने से पहले मैं आपको यहाँ बता दे रहा हूँ कि market में क्या चल रहा है अभी के समय पे आप सभी ने ये न्यूज तो देखी है sir कि यहाँ पर 4760 करोड का फ्रोड हुआ है GTL Limited में ठीक है अब एक बात आपको यहाँ पर ध्यान से सुनना होगा कोई-कोई वेवसाइड है मैं आपको यहाँ नहीं देखा सकता किसी भी वेवसाइड को कि यह देखी वेवसाइड है जो गलत कहरी है ऐसा मैं टार्गेट नहीं कर सकता sir आप थोड़ा समझे लेकिन आप खुद पढ़ रहे होंगे अभी के समय में किसी का आर्टिकल तो आप देख रहे होंगे कहीं लिखा हुआ है GTL Limited Bank Fraud 4760 करोड रुपे जो Bank Fraud हुआ है इस टैप से Heading है कहीं पर आपको पढ़िएगा तो वहाँ लिखा हुआ है GTL Infrastructure Bank Fraud तो आप जड़ा सोचिए sir यहाँ लोगों को अभी यह चीज़ खुद ही नहीं पता है कि Fraud हुआ किसमे है कोई कह रहा है कि GTL Limited में और कोई कह रहा है GTL Infrastructure में एक बात और आपको बताओ sir GTL Limited अलग कमपनी है और GTL Infrastructure Limited यह अलग कमपनी है और हाँ एक बात यहाँ पर ज़रूर है sir कि GTL Infrastructure Limited जो है इसका Parents Company GTL Limited है तो अब मैं आपको बताओ sir कि यहाँ पर जो Fraud हुआ है ना GTL Limited में हुआ है ना कि GTL Infrastructure Limited में तो आपको यह बात समझना चाहिए तो sir GTL Infra में गिरावट क्यों है क्योंकि यहाँ Bank Fraud तो GTL Limited की है तो गिरावट GTL Infra में क्यों तो यही लोग समझ नहीं रहे हैं और share जो है वो अधिक मातरा में बेच के निकल रहे हैं यह एक रीजन है लेकिन इससी भी बड़ा रीजन है कि share तो तब भी भी करा था sir जब यह news नहीं आया था तब तो share में गिरावट नहीं था तो share में गिरावट का reason अब आप लोग ध्यान से समझिए कि promoter तब भी ऐसा करते है sir जब उनको share को निकालना होता है अपने पास लाना होता है और एक बत आपको बताओ sir company का foreign जो इन्वेस्टन होते है न उनसे एक deal चल रहा है और इस deal के बारे में मैं आपको अगले वीडियोस में बताऊंगा क्योंकि ये वीडियोस में बताऊंगा तो वीडियो बहुत बड़ा बनेगा क्योंकि उन्हें deal को मैं आपको पूरे अच्छी तरीके से explain करूँगा जिसका वीडियो बनाने में कम से कम 15 मिंट तो लगी जाएगा sir इस पे हम पैसा लगाने के लिए आपको कह रहे हैं ठीक है अब एक बात है आप पूरा अपना संपत्ति मत लगा देना जी टीयल पे मैं हमेशा कहूं sir 1000-1500 रुपया बहुत है अब आप लोग 10,000-20,000-50,000 खरीद के रखे हो तो sir वो आपकी गलती है आप इंवेश्ट करना सीखे नहीं हो तो मैं यही कहता हूं 1000-1500 रुपया लगाएंगे अगर जब positive दिखने लगेगा तब ज़्यादा खरीदेंगे sir पहले हम क्यों ज़्यादा पैसा लगा दे sir पर आप समझते नहीं हो आपको क्या लगता है सस्ता है जितना उसे के उठालो तो यही तो आप गलती करते हो sir और फिर आप मुझे कहते हो कि sir आपने मुझे फसा दिया दूसरी एक और बात आपको बताओ sir कि यहाँ पर यह जो bank fraud वाला news अभी आ रहा है ना यह जो blogger है इसके आलावा जो आर्टिकल लिखते हैं इसके आलावा जो YouTube पे वीडियोस बनाते हैं यह पूरा मार्केट को मेनुपलेट करते हैं आप इस बात को थोड़ा समझिए एक news आया मार्केट में तहलका मत किया एक news आयेगा मार्केट में फिर positivity बनने लग जाएगा तो news ही है जो सबको घुमा रहा है आप समझ नहीं रहे हो सिर्फ बात को और एक बात और बताओ sir जीटिये लिमेटेड गिरा है आपको जीटिये लिमेटेड दिख रहा है पूरा श्टौक मार्केट गिर रहा है यह क्यों नहीं दिख रहा है sir करेंगे ये कभी खतम नहीं होने वाला है तो आप बचके और अगर सोधानी से निवेस करेंगे तब ही आप यहां से पैसा बनाएंगे सर और बीना सोचे समझे अगर आप स्टोक मर्केट में आएंगे तो बरवाद होएंगे और कुछ भी नहीं आज लगबग 14 साल होने जा रहा है जीटीय लिमिटेड का बेंट फ्रोड का और उस न्यूज को आज छेड़ा जा रहा है 14 साल पूरा ना चलो मान भी लेते हैं कि आज पकड़ा गया या फिर जो भी हुआ है इस वज़े से आज न्यूज आया ये चीज पहले भी हो और आपको एक बाद बताऊं इंसाइट ट्रेडिंग और आपको सिर्फ सिर्फ निकलना आ गया ना तो मार्केट से पैसा आप बना पाऊगे और आप थोड़ा दूर की सोच रखो अगर जो दिखा सिर्फ उसी पर विश्वास कर लिए ना तो फिर कभी भी नेटी कोगे स्टोक मार्केट में दूसरी बात मैं कोई ब्रोकर नहीं हूँ जो मैं आपको कह रहा हूँ कि स्टोक में निवेश करें आप खुद का रिसर्च करें और खुद का रिस्क पर ही निवेश करें तो खेर ये सब तो बात अलग हो गई पर आब हमें करना क्या चाहिए सेर को बेच के निकल जाना चाहिए या फिर सेर में होल करूंगा बाकि आपकी मर्जी और मैं होल्ड क्यों करूंगा क्योंकि सेर जो है आराइस लेवल से नीचे आया है और जब भी यहां पर स्टोक आता है तो इसमें एक तेजी देखने को मिलता है हर बार ऐसा हुआ है बाकि सेर मैं तो इस स्टोक में होल्डिंग बनाए पर एक ऐसे स्टुडेंट के नजर से देखें तो उन्हें बहुत जादा दुख होता है कि 2000 रुपया मेरे डूब गया क्योंकि वो भी एक पैसा है सर तो आप अपने हिसाब से देखें मुझे तो उमीद है सर कि GTL में आपको तेजी देखने को मिलेगा ही मिलेगा थोड़ा लंबे समय के लिए हमें इंतिजार करना पड़ेगा वो अलग बात है पर सेर जो है वो तेजी दिखाएगा बाकी आप खुद से नितने जरूर लें तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको यह वीडियो सब्सक्राइब याल जब तक के लिए बाई बाई